शहीद आजम भगत सिंह जब जेल में बंद थे तो अक्सर वो अपने परिजनों को, अपने दोस्तों को, अपने चाहने वालों को चिट्ठियां लिखा करते थे और लगभग अमूमन हर एक चिट्ठी में वो अपने गांव के बच्चों के बारे में संदेश देते थे, जिसमें वे अक्सर कहा करते थे कि बच्चे अपनी सेहत का ख्याल खुद रखें, खूब मन लगा कर पढ़ें और अपना सर्वस्व समाज और देश के लिए निछावर कर दें। भगत सिंह के इसी संदेश के साथ आज संत मरियम आवासीय विद्यालय में इलाहाबाद विश्वविद्यालय के सहायक प्राध्यापक और साहित्यकार डॉक्टर कुमार वीरेंद्र ने अपनी बात को समाप्त किया। दरअसल संत मरियम आवासीय विद्यालय में अन्य दिनों की तरह अक्सर संस्कारशाला का आयोजन किया जाता रहा है, जिससे बच्चे शैक्षणिक शिक्षा के साथ साथ नैतिक शिक्षा भी ग्रहण करते हैं और जिसका नतीजा होता है कि यहाँ से निकलने वाले बच्चे अलग अलग क्षेत्रों में अपने हुनर और अपनी प्रतिभा को लोहा मनवाते नजर आते हैं। और एक बार फिर संत मरियम आवासीय विद्यालय में आज संस्कारशाला का आयोजन किया गया, जहां डॉक्टर कुमार वीरेंद्र ने उपस्थित होकर बच्चों को न सिर्फ नैतिक शिक्षा दी बल्कि उन्हें साहित्य के ढेर सारी विभूतियों के बारे में बताया और ख़ास करके कबीर की चर्चा उन्होंने इस खास अवसर पर की, जब अभी के समय में दया, करुणा और प्रेम की ज़रूरत हर किसी को है, तो बच्चों को बच्चों के अंदर कबीर के इस संदेश को डालने का काम डॉक्टर कुमार वीरेंद्र ने किया। इसी दौरान संत मरियम आवासीय विद्यालय के जो निदेशक हैं अविनाश देव, उन्होंने भी अपनी बातों में छात्रों को मोटिवेट करते हुए यह कहा कि बच्चे, आपको निरंतर आगे बढ़ते रहना है सकारात्मक सोच और सकारात्मक ऊर्जा के साथ, तभी हम अपने समाज, देश का भला कर पाएंगे।
जुड़ाव रखते हैं, आपको भी रखना चाहिए। और जिस कबीर की बात हो रही थी, कबीर साहित्यकार थे। हम साहित्य क्यों पढ़ते हैं? साहित्य पढ़ने के कई फायदे हैं। देखिए, आप मेडिकल में जाते हैं, इंजीनियरिंग में जाते हैं, तो आप टेक्निकल हो सकते हैं, आप मशीन हो सकते हैं, रोबोट हो सकते हैं, लेकिन इंसानियत का पाठ तो साहित्य पढ़ाता है। आदमी को मनुष्य बनाने का पाठ साहित्य पढ़ाता है।
किसी ने कहा कि स्कूल क्यों आए हो, क्या तुमने सीखा है, ठीक है। किसी ने कहा कि तुमने क्या सीखा है, लोगों ने कहा कि अब तक जो मैं सीखा हूँ, अब तक जो मैं सीखा हूँ वो मेरे गुरु की मेहरबानी थी। अब तक जो मैं सीखा हूँ मेरे गुरु की मेहरबानी थी। अब तक जो मैं नहीं सीखा हूँ तो मेरी नादानी थी। अब तक जो मैं सीखा हूँ तो मेरी नादानी थी। हमारे और गुरु के बीच में, हमारे और गुरु के बीच में रिश्ते इतने मजबूत थे, हमने मांगा कम था, उसने दिया ज्यादा है हमको। तो हमारे आपके बीच में जो रिश्ते हैं, हम चाहते हैं कि स्कूल पढ़े और आप नम्र हो, विनम्र हो, दयालु हो, करुणा आप में आए, आप एक दूसरे को मदद करके आगे बढ़ाएं, कमजोर से कमजोर विद्यार्थी को आगे बढ़े, मदद करें और आप आगे इस तरह से बढ़ते रहेंगे यदि मंजिल आपको मिल जाएगा।